मेरा ये उड़ीसा का प्रवास, हिंदी में बोलूँगा भाई साहब, मेरे को थोड़ा दिक्कत रहेगी, उड़िया में बोल नहीं पाऊंगा। भारतीय जनता पार्टी के सभी 8 महामंत्री देश भर में संगठनात्मक प्रवास भी करते हैं। कोई भारतीय जनता पार्टी इस देश के अंदर केवल एक ही पार्टी है जो कैडर बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है, और कैडर बेस्ड ऑर्गेनाइजेशंस अपने संगठनात्मक ढांचे को मजबूत करने के लिए, संगठनात्मक ढांचे को दुरुस्त व तंदुरुस्त करने के लिए लगातार काम करती है। जिस नाते मेरा ये 3 दिन का प्रवास, जिसमें लगभग 20 के करीब मीटिंग्स मैं भारतीय जनता पार्टी के अलग अलग जो संगठनात्मक इकाइयां हैं, यानी इन बैठकों में मैं एक सबसे छोटी राजनीतिक इकाई है बूथ, एक बूथ पर भी जाने वाला हूं, और प्रदेश की सबसे बड़ी इकाई होती है स्टेट ऑर्गेनाइजेशन, उनके साथ भी बैठने वाला हूं, पार्टी की कोर कमेटी के साथ बैठने वाला हूं, और पार्टी के आम कार्यकर्ताओं के साथ बैठकर भी संगठनात्मक चर्चा, संगठन को मजबूत करने की चर्चा, तंदुरुस्त और दुरुस्त करने की चर्चा और ज़्यादा मजबूत करने की चर्चा इस प्रवास में रहती है। बाकी आप सब जानते ही हैं कि भारतीय जनता पार्टी के हमारे सबसे विश्व के सबसे लोकप्रिय नेता, देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी जी की जो पिछले 7 साल की जो उन्होंने काम किए हैं, उन 7 सालों के काम में उन्होंने गरीबों को केंद्र में रखकर देश के अंदर काम किया है और देश के गरीब के जीवन में परिवर्तन आए उसके लिए भी केवल सोचा नहीं, योजना भी बनाई है और उस योजना को जमीन पर भी लेके आए। देश के अंदर लगभग 10 करोड़ से ज्यादा लोगों के घरों में शौचालय बनना, जहां स्वच्छता के लिए एक बहुत बड़ा काम है, वहां गरीबों के जीवन में इसके माध्यम से बहुत बड़ा परिवर्तन आया। लगभग 11 करोड़ रसोई गैस, यानी 11 करोड़ परिवारों में जो लकड़ी जलती थी, कोयला जलता था, पत्ते जलते थे, रुई जलती थी, उसके विकल्प के रूप में वो भी आगे बढ़ सकता है, वो भी बाकी लोगों की तरह उसकी रसोई भी धुआं मुक्त हो सकती है। देश के प्रधानमंत्री ने काम किया है। भारत के अंदर जो एक बीमा सेक्टर अमीर लोगों के लिए था, आज देश के 10 करोड़ 34 लाख लोग प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा के अंतर्गत आए। 10 करोड़ परिवार। और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना में दुनिया की सबसे बड़ी 23 करोड़ 40 लाख लोग, मेडिकल इंश्योरेंस में 50 करोड़ नागरिक। देश के अंदर आजादी से लेकर आज तक किसी भी सरकार ने इतने बड़े समूह को परफॉर्म नहीं किया।